कोरोना महामारी के चलते बच्चों की पढ़ाई पूरी तरह से प्रभावित हो गई है। सरकार ने बच्चों की पढ़ाई के लिए ऑनलाइन अभियान चला रखा है, जो पहाड़ी क्षेत्रों में बहुत ही कम सफल हो पा रहा है। अगर बात करें जिला चंबा के उपमंडल सलूणी के तहत तेलका क्षेत्र की तो यहाँ के गांव भजोत्रा और नड्डल पंचायत में किसी भी कंपनी का मोबाइल टावर ही नहीं है। देश जहां 4G, 5G चला रहा है तो यहाँ 2G तक भी उपलब्ध नहीं है। तो यहाँ बच्चे आखिर ऑनलाइन पढ़ाई कैसे करेंगे? वहीं यहाँ के जो गरीब और दिहाड़ीदार लोग हैं, उनके पास स्मार्टफोन ही नहीं है और जिनके पास हैं तो वो देर शाम घर लौटते हैं। ऐसे हालात में ऑनलाइन कक्षाएं कितने प्रतिशत कामयाब हैं, कुछ कहा नहीं जा सकता। ऐसा ही कुछ हाल ग्राम पंचायत भांदल के तहत लंगेरा गांव का भी है, जहां आज तक नेटवर्क सुविधा उपलब्ध नहीं हो पाई है। सुरक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हिमाचल और जम्मू कश्मीर की सीमा पर बसा गांव लंगेरा आज भी डिजिटल सुविधाओं के लिए तरस रहा है। ऑनलाइन कक्षाओं के लिए लंगेरा में भी नेटवर्क उपलब्ध नहीं है। आखिर कब होगा इनका विकास? आपको बता दें कि इन पंचायतों के लोग आज भी मध्यकालीन युग में जीने को मजबूर हैं, क्योंकि अभी तक यह लोग डिजिटल सुविधाओं से महरूम हैं। इनके पास फ़ोन तो हैं, पर नेटवर्क नहीं। आपातकालीन स्थिति में अगर कहीं फ़ोन करना पड़े तो ऊपर पहाड़ पर चढ़ना पड़ता है। यहाँ के लोगों ने सरकार और प्रशासन से उनकी इस समस्या की सुध लेने की मांग की है।
जोत्रा पंचायत के ग्राम नगवाड़ी से हूँ। तो हमारे इलाके में जो है सिग्नल की कोई व्यवस्था नहीं है, जबकि आज देश डिजिटल इंडिया की बात कर रहा है और हर जगह आज फोर जी से फाइव जी हो चुका है, मगर हमारे इलाके में टू जी भी बिल्कुल नहीं आता है। हमें बात करने के लिए जो है कहीं एक पहाड़ी के ऊपर चढ़ना पड़ता है या अपने घर से कम से कम पाँच किलोमीटर ऊपर एक टापू के ऊपर जाकर बात करनी पड़ती है, अगर हमें कोई भी आवश्यकता होती है। तो हम एक सत्तर सालों से देश आज़ाद है, मगर हम एक पाषाण युग की तरह जी रहे हैं। ना तो सड़क की व्यवस्था है, ना तो कोई टावर है, ना तो हमारी कोई सुध ले रहा है। हम सिर्फ एक वोटर है, मतलब हम सिर्फ वोट देंगे, बाकी कुछ नहीं। हमारी कोई सुध नहीं लेगा, कोई प्रशासन हमारी सुध नहीं लेगा। तो मैं यही निवेदन करूँगा कि कोई प्रशासन, कोई सरकार, मैं कोई राजनीति की बात नहीं कर रहा हूँ, कोई भी सरकार अगर हमारी कोई भी मतलब एक ही मांग है कि हमें जो है सिग्नल, कम से कम सिग्नल तो हो। सड़क तो चलो बहुत दूर की बात है, मगर एक सिग्नल हम चाहते हैं कि टू जी सिग्नल क्यों आ जाए।
तो हम इतनी मांग करते हैं क्योंकि आजकल तो बच्चे जो है डिजिटल मतलब पढ़ाई की बात हो रही है, मगर पढ़ाई कहाँ से करेंगे हमारे बच्चे? हमारे बच्चे तो अनपढ़ ही रह जाएँगे, क्योंकि हमारे बच्चों के पास सिर्फ मोबाइल नाम मात्र है, गेम खेलेंगे वो उसमें, या फिर टॉर्च जलाएँगे या टाइम देखेंगे, बाकी तो नाम मात्र फ़ोन है। तो महंगा फ़ोन हम खरीदेंगे क्यों? क्योंकि ना तो वहाँ पे सिग्नल आएगा। तो मेरी जो है प्रशासन से यही दरख्वास्त है कि वो सुध लें हमारे ग्राम पंचायत बझोत्रा के, जैसे मौन, पंजोगा, दिबाला आदि, कम से कम एक हज़ार की पॉपुलेशन जो है मतलब टावर के बिना, सिग्नल के बिना बिल्कुल आदि मानवों की तरह गुजर बसर कर रही।
मैं जमा एक का छात्र पंकज बोल रहा हूँ और कोरोना महामारी से विद्यार्थियों को बहुत ही पढ़ाई में परेशानियाँ झेलनी पड़ रही हैं। नेटवर्क का कुछ इलाकों में कुछ भी प्रबंध नहीं है। जैसे हमारे बजोत्रा, नडल गवाड़ी मॉल आदि जैसे क्षेत्रों में नेटवर्क का कोई भी प्रबंध नहीं है। मैं सरकार से गुजारिश करता हूँ कि आप जल्दी से जल्दी किसी भी कंपनी का टावर मॉल या नगाड़ी में लगवा दें।
पीएलटीवी के लिए सलूणी से उत्तम सूर्यवंशी की रिपोर्ट।